तो वैसे यहाँ पर ये रहा मेरे पास Samsung Galaxy A54 5G smartphone और यहाँ पर ये रहा 50 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल रियर कैमरा। आपको मैं इसी स्मार्टफोन के इसी वीडियो में कुछ कैमरा के सेटिंग्स बताऊंगा दोस्तों, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा आपको बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप है ना इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। तो चलिए कैमरा ऐप को ओपन करते हैं। एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा ये क्या काम करता है और ये क्या काम करता है बोलकर। तो चलिए कैमरा ऐप ओपन करते ही आपको यहाँ पर मिलता है फन मोड। यहाँ से आप फनी शॉट्स ले सकते हैं बहुत सारे अलग अलग फिल्टर्स के साथ में। ये देख लीजिए, आपको जो फिल्टर अच्छे लगते हैं वो फिल्टर लगाकर फनी शॉट ले लेना यहाँ पर। इसके अलावा आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप इसमें टेन एक्स तक जूम करके फनी शॉट्स ले सकते हैं। इसके अलावा आपको जीरो डॉट फाइव पर क्लिक करेंगे आप तो ये वाइड एंगल हो जाता है यहाँ पर, तो ये वाइड एंगल में भी शॉट्स आप ले सकते हैं। ये वाइड एंगल क्या है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, अच्छे से एक्सप्लेन करके बताऊंगा फोटो मोड में। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके जो फोटो आप क्लिक कर रहे हैं उसका साइज रख सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं फोटो के साइज को। ये देख लीजिए, अपने हिसाब से इसको भी कर लेना। इसके अलावा आप यहाँ पर टाइमर भी सेट कर सकते हैं, दो सेकंड, पाँच सेकंड और दस सेकंड का। आप दो सेकंड कर लिया तो फोटो क्लिक करते वक्त में इस तरह से दो सेकंड का टाइम आएगा। दो सेकंड्स के बाद में ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है। आप अकेले हैं, फोटो लेने वाला कोई नहीं है, या आप ग्रुप के साथ फोटो ले रहे हैं तो उस वक्त ये टाइमर बहुत ही यूज़फुल हो जाता है। तो चलिए इसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड। यहाँ से आप बैकग्राउंड को ब्लर करके फोटोज़ ले सकते हैं। आप इसमें कोई जूम नहीं कर सकते, टैप करके इसके लाइटिंग को ज़्यादा और टैप करके लाइटिंग को कम कर सकते हैं। अगर आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा है तो इसको कम कर लेना, कम है तो ज़्यादा कर लेना। लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर लेना दोस्तों। इसके अलावा जो बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है उसकी कैपेसिटी को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ब्लर की कैपेसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ब्लर ज़्यादा होना चाहिए तो ज़्यादा कर लेना, कम होना चाहिए ब्लर तो कम कर लेना अपने मर्जी के हिसाब से। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ से स्किन स्मूथनेस कर सकते हैं, मतलब अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं, अपने फेस को स्मूथ कर सकते हैं। यहाँ से कितना स्मूथ होना चाहिए उसकी कैपेसिटी को एक से लेकर आठ तक आप ज़्यादा कम कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके फ़ोटो का साइज़ रिसाइज कर सकते हैं, किस साइज़ में आपका फ़ोटो क्लिक हो वो कर सकते हैं। इसके अलावा टाइमर भी आप इसमें भी सेट कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट आते हैं अभी फ़ोटो मोड। ये नॉर्मल मोड है दोस्तों, फ़ोटो मोड। इसमें आप एनी टाइम फ़ोटोज़ ले सकते हैं। आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो टेन एक्स तक जूम करके फ़ोटोज़ ले सकते हैं। आप उसके अलावा वाइड एंगल भी ले सकते हैं। आप ये वाइड एंगल का मतलब क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आप फ़ोटो ले रहे हैं, ये नॉर्मल मोड है, यहाँ पर आप खड़े हैं, चार लोग खड़े हैं और यहाँ पर कैमरामैन खड़ा है और फ़ोटो आप ले रहे हैं और कम जगह होने की वजह से कैमरा में दो ही लोग दिख रहे हैं, पीछे हटने के लिए भी जगह नहीं है। तो उस वक्त यहाँ पर ज़ीरो डॉट फाइव पर हम क्लिक करेंगे तो ये हो जाता है वाइड एंगल। उसी कम जगह में पांच लोग भी दिखेंगे, छः लोग भी दिखेंगे, सात लोग भी दिखेंगे। ये आप कर सकते हैं वाइड एंगल का मतलब ये होता है इसमें ऐसी चीज़ों में, ऐसे प्रॉब्लम्स में आप इस वाइड एंगल का मदद ले सकते हैं। इसके अलावा इस पर क्लिक करके अब यहाँ पर कुछ फिल्टर्स आपको मिलते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे वो फिल्टर लगाकर आप इसमें फ़ोटोज़ ले सकते हैं। अब मान लो आपको ये फ़िल्टर अच्छा लगता है लेकिन इसकी कैपेसिटी को आप थोड़ा कम करना चाहते हैं तो इसकी कैपेसिटी को थोड़ा कम कर सकते हैं इस तरह से। प्लस पर क्लिक करके और भी बहुत सारे डाउनलोड फिल्टर्स पर क्लिक करके और भी फिल्टर्स वगैरह आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसी यहाँ पर बताऊँगा आपको मैं, इसी इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर फेस पर क्लिक करेंगे, इसको ऑन करेंगे, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर अपने फेस को ब्यूटी वगैरह कर सकते हैं, स्किन को स्मूथ कर सकते हैं, टोन कर सकते हैं। बहुत सारे आपको फेस ब्यूटी के रिगार्डिंग यहाँ पर सेटिंग्स मिल सक मिलते हैं, जो आपको अच्छा लगे आप यहाँ पर कर लेना दोस्तों, आप अपने मर्जी के हिसाब से। उसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों मोशन फोटो, ये देख लीजिए, हम इसको ऑन करेंगे तो ये ऑन हो जाता है। आप फोटो लेते हो तो फ़ोन को हिलाते हैं तो ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया नहीं, मतलब आपका अच्छे से फ़ोटो क्लिक होगा। अभी यहाँ पर मैं नीचे रखा हूँ, कैमरा बंद हो चुका है, इसलिए यहाँ पर ये बंद करता है दोस्तों काम, ये लो लाइट में काम नहीं करता। आप इसको ऑन करके फ़ोटो लेंगे तो आपका एक अच्छे से फ़ोटो क्लिक होगा, ब्लर के टाइप नहीं आएगा, शेक नहीं होगा। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर जो फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं आप, उसका साइज़ भी आप यहाँ पर रिसाइज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है फिफ्टी एम पी बोलकर एक मोड मिलता है, इस मोड में भी आप फोटोज़ ले सकते हैं। जो 50 मेगापिक्सल्स का लेंस है उस लेंस से फ़ोटो क्लिक होंगे। टाइमर भी रख सकते हैं, इसमें भी टाइमर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर और हमको मिलते हैं फ्लैश लाइट का फीचर है, यहाँ पर ए पर सेट करेंगे तो रात में फ़ोटोज़ क्लिक करते वक्त इतना ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है। एक और बार क्लिक करेंगे तो ये ऑफ हो जाता है। एक और बार हम क्लिक करेंगे इस तरह से, इस पर सेट करेंगे इसको तो जब भी आप फ़ोटो लेते हैं ये ऑन हो जाता है दोस्तों, इस तरह से आप सेट करेंगे तो। और चलिए इसके बाद आते हैं नेक्स्ट यहाँ पर वीडियो मोड में। आप यहाँ पर जूम करना चाहे वीडियो मोड में तो टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। और कमाल की बात यह है कि आपको इसमें वाइड एंगल भी मिलता है इस वीडियो मोड में भी। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर फिल्टर्स लगा सकते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे, कैपेसिटी को कम ज़्यादा करते हुए। इसके अलावा यहाँ पर देखते हैं और क्या है, यहाँ पर आप ultra H D thirty F P S में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसमें फ़ोटो मतलब वीडियो का साइज़ आप रिसाइज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर इसको ऑन करना सुपर स्टडी को, ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। आप इसको ऑन करके वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे तो आप फ़ोन को हिलाते हैं तो ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया नहीं, मतलब आपका वीडियो शेक नहीं होगा दोस्तों, एक प्रोफेशनल वीडियो रिकॉर्डिंग होकर आएगा। आप इस सुपर स्टडी को ऑन करना वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में, आप फ़ोन को हिलाते हैं रनिंग में अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो उस वक्त इसको ज़रूर ऑन करना। इसके अलावा फ्लैश का फीचर है, एक बार हम इस पर सेट करेंगे इसको तो ये ऑन हो जाता है वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले। इसके अलावा हम इस पर सेट करेंगे इसको ए पर, तो रात में वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त इतना ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है। और आप इस पर सेट करेंगे तो ये ऑफ रहेगा। तो चलिए इसके बाद यहाँ पर देखते हैं अभी मोर में, मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर प्रो मोड मिलता है। इस प्रो मोड में आप आकर डी कैमरा के कुछ सेटिंग्स करके फ़ोटोज़ ले सकते हैं। यहाँ पर I S O है दोस्तों, अपनी लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से आप इसको कर लेना। शटर स्पीड है, इसको भी कर लेना अपने हिसाब से, और ई वी है, इसको कम ज़्यादा कर लेना। बहुत सारे आपके यहाँ पर सेटिंग्स मिलते हैं जो D S L R camera में होते हैं। ऑटो फोकस, मैनुअल फोकस है, इसके अलावा वाइट बैलेंस है, ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर कर लेना दोस्तों। ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर इसी प्रो में आने के बाद आप यहाँ पर डब्ल्यू पर आप क्लिक करेंगे तो ये वाइड एंगल हो जाता है। वाइड एंगल में भी शॉट्स ले सकते हैं। इसी मोड में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है प्रो वीडियो, मतलब आप डी एस एल आर कैमरा के कुछ सेटिंग्स करके वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। ये सारे स्मार्टफोन में वीडियो के लिए नहीं होता, सिर्फ फ़ोटोज़ के लिए इतना ही होता है। इस स्मार्टफोन में या फ्लैगशिप स्मार्टफोन में वीडियो के लिए भी होता है, ये भी फ्लैगशिप स्मार्टफोन है तो इसमें भी वीडियो के लिए भी फीचर आपको मिलता है, वाइड एंगल भी मिलता है, और यही D S L R camera के सारे सेटिंग्स करके आप वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। इसी मोड में आने के बाद सिंगल टेक शॉट्स भी ले सकते हैं। नाइट मोड का एक फीचर आपको मिलता है। ये क्या है, मतलब रात में आप फोटोज़ लेते हैं तो इस नाइट मोड में आकर फोटो लेना एक बेहतरीन फ़ोटो क्लिक होकर आएगा दोस्तों। नॉर्मल मोड में से बेहतरीन, उससे भी नॉर्मल मोड में जो फोटो आप लेते हैं उससे भी अच्छा फ़ोटो क्लिक होकर आएगा नाइट मोड में, इस मोड में आप लेंगे तो। तो इसके अलावा आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। वाइड एंगल मिलता है, टैप करके लाइटिंग को ज़्यादा और टैप करके लाइटिंग को कम कर सकते हैं अपने लाइटिंग की कंडीशन के हिसाब से। फ़ोटो का साइज़ को रिसर्च कर सकते हैं, टाइमर भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पर ये सारे सेटिंग्स आप इसमें भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। वापस से इसी मोड में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है पैनोरमा। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो बड़ा प्लेस है, अब पूरे प्लेस को एक ही फोटो में लेना चाहते हैं तो इस पैनोरमा में आकर शूटर बटन पर क्लिक करके धीरे धीरे पूरे प्लेस को बता देना है तो पूरा प्लेस एक ही फोटो में आ जाता है। ये शॉट्स ले सकते हैं। इसके अलावा इसी मोड में आने के बाद मैक्रो मोड में आ, आकर आप कोई भी चीज़ को डिटेल्स में देख सकते हैं। आप नॉर्मल मोड में रहकर कोई भी चीज़ के सामने लेकर जाएंगे कैमरा को तो वो ब्लर दिखता है। आप इस मैक्रो मोड में आकर कोई भी चीज़ के सामने लेकर जाएंगे कैमरा को तो वो ब्लर नहीं दिखेगा, डिटेल में दिखेगा, वो चीज़ दिखेगी दोस्तों। इसके अलावा इसकी लाइटिंग को कम ज़्यादा कर सकते हैं, टैप करके फिल्टर्स यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर फोटो का साइज़ रिसाइज कर सकते हैं और फ्लैश के फीचर को यूज़ कर सकते हैं। ये सारे फीचर्स आप इस मैक्रो मोड में भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद आपके यहाँ पर सुपर स्लोमो का फीचर मिलता है। आप यहाँ पर सुपर स्लोमो वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, एडिट करने की ज़रूरत नहीं है, एक्स्ट्रा ऐप लेने की वगैरह ज़रूरत नहीं। मोर में आने के बाद आपके यहाँ पर स्लो मोशन वाला एक और फीचर मिलता है, यहाँ से आप स्लो मोशन की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके अलावा मोर में आने के बाद आप यहाँ पर हाइपर हाइपर लैप्स शॉट्स भी ले सकते हैं। यहाँ पर आप लेना चाहिए इसको भी ले लेना दोस्तों, ये शॉर्ट्स आपको लगते हैं तो यूज़ होते हैं तो ये फीचर। तो चलिए इसके अलावा फोटो मोड में आएंगे, सेटिंग के आइकन पर क्लिक करके हम आएंगे अभी सेटिंग्स में, नीचे आएंगे, यहाँ पर वाटर मार्क है, इसके ऊपर क्लिक करके इसको ऑन करेंगे, इसके ऊपर एक बार क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं मॉडल नेम ये ऑफ करना चाहिए, ऑफ कर सकते हैं। आप इसको ऑन करेंगे तो किस फ़ोन में आपने फ़ोटो क्लिक किया है वो पता चलेगा आपका फ़ोटो। जैसे कि ये फ़ोटो हमने क्लिक किया, ये फ़ोटो एग्जांपल यहाँ पर दिख रहा है, फ़ोन का मॉडल यहाँ पर दिख रहा है Galaxy A54 5G बोलकर। इसके अलावा एडिट नेम पर क्लिक करके आप इसको निकाल कर है ना अपना नाम भी वगैरह डाल सकते हैं। इसके बाद डेट एंड टाइम को ऑन करेंगे तो किस डेट पर किस टाइम पर आपने फ़ोटो क्लिक किया है यहाँ पर आपको बताएगा दोस्तों, ये आ, सेट कर सकते हैं। इसके अलावा फ़ॉन्ट मतलब आपकी जो फ़ॉन्ट है ना, ये जो वाटरमार्क बताता है वो कैसे आना चाहिए, फ़ॉन्ट के स्टाइल को रख सकते हैं। और बीच में राइट लेफ्ट आप यहाँ पर कहाँ रखना चाहिए वाटरमार्क को, वहाँ पर इसको सेट कर सकते हैं। इसके अलावा बैक आने के बाद थोड़ा ब्राइटनेस को कम कर लेता हूँ ताकि अभी यहाँ पर आपको अच्छे से दिखे फ़ॉन्ट्स। अभी दिख रहे हैं तो ठीक है। चलिए यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है आ, चलिए वीडियो स्टेबलाइजेशन ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना, ऑटो एच डी आर को ऑन कर लेना, ग्रिड लेंस को ऑन कर लेना। कैमरा ऐप ओपन करने के बाद आपको लाइंस दिखेंगे, उन लाइंस को देखकर आप पता कर सकते हैं अपने फ़ोन को आपने कितना सीधा पकड़ा है। शूटिंग मेथड्स में आना, यहाँ पर एक प्रेस वॉल्यूम की टू, मतलब आप इस पर सेट करके रखेंगे तो कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो वीडियो मोड में है तो वीडियो रिकॉर्डिंग होना शुरू होगा और फोटो मोड में है तो फोटो क्लिक होगा। और यहाँ पर जूम इन और आउट पर सेट करेंगे तो कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो वॉल्यूम प्लस बटन पर क्लिक करेंगे तो जूम ज़्यादा होगा, माइनस बटन पर क्लिक करेंगे तो जूम कम होगा। इसके बाद कंट्रोल सिस्टम वॉल्यूम पर सेट करेंगे तो साउंड कम ज़्यादा होता रहेगा। इसके बाद वॉइस कमांड्स को भी ऑन कर सकते हैं आप, चेस वगैरह बोल कर है ना, कैप्चर, चेस, शूट ऐसे बोल कर आप क्या कर सकते हैं, फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं फ़ोन को बिना छुए बिना टच किए। इसके बाद शो पाल्म ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। आप सेल्फी कैमरा ओपन करके इस तरह से हाथ बताएंगे फ़ोन को बिना टच किए तो ऑटोमेटिक फ़ोटो क्लिक हो जाता है। बैक आने के बाद यहाँ पर एकदम नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है रिसेट सेटिंग्स। अगर सबसे पहली चीज़ तो ये थे इसी Samsung Galaxy A54 5G smartphone के कुछ कैमरा के सेटिंग्स। आपने ठीक से कर लिया, ये सारे सेटिंग्स अपनी मर्जी के हिसाब से कर लिया तो ठीक है। इसके अलावा आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, फेल कर दिया सेटिंग्स, तो आपको क्या करना है, रिसेट सेटिंग्स पर क्लिक करके रिसेट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे नया फ़ोन लेने के बाद में जैसे सेटिंग्स थी सारे सेटिंग्स उसी तरह हो जाएंगे। एक और बार वीडियो देखकर आप एक और बार ये सारे सेटिंग्स कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों वीडियो, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks interesting hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। 60 से ज़्यादा कमाल के फीचर्स बताए हूँ दोस्तों, उस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में। उस वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगी और 2-4 सेकंड्स के बाद में एंड स्क्रीन में भी मिलेगी यहाँ पर।